जय हिंद सैनिक भाइयों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आप सभी के आपके अपने चैनल Sainik Suvidha पर। साथियों, आज के वीडियो में मैं बात करूंगा army, Navy और एयरफोर्स के बारे में। Army, Navy और एयरफोर्स के लिए एक नया बिल पारित किया गया है जिसका नाम है आईएसओ बिल 2023, जिसको हम हिंदी में कह सकते हैं कानून कमांड और नियंत्रण अनुशासन विधेयक बिल। तो साथियों, क्या है बिल, इसके बारे में बताऊंगा। तो तो साथियों, क्या है, है ये बिल, इसके बारे में बता तो साथियों क्या है बिल, इसके बारे में मैं आपको लोगों को बता देता हूँ। जैसे कि एक प्रेस रिलीज जारी हुआ है, ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से है, जिसका टाइटल आप देख सकते हैं, Rajya Sabha pass inter service organisation command and control discipline bill 2023। तो इसमें क्या है साथियों, ये 8 अगस्त 2023 को राज्यसभा से पास हुआ है और 4 अगस्त 2023 को पहले ही ये लोकसभा से पास हो, हो चुका है। और इसके बारे में हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बताया है कि इस बिल की बहुत ही ज़रूरत थी, क्योंकि साथियों आज लड़ाई आधुनिक हो गई है, पुराने वाली लड़ा-, लड़ाई नहीं रही है। मैं आप लोगों को इसका इंग्लिश वर्जन और हिंदी वर्जन दोनों दिखाऊंगा। अगर किसी को पढ़ना है तो वो हिंदी वर्जन में भी पढ़ सकता है और इंग्लिश वर्जन में भी पढ़ सकता है। और आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड करके इसको पढ़ सकते हैं। तो इसके मेन मेन फैक्ट मैं आपको बता देता हूँ। इसके मेन मेन फैक्ट यही है, इसमें जो army एक्ट 1950 है, Navy एक्ट 1957 है और एयरफोर्स एक्ट 1950 है, तो वो भी इसी में समाहित है। इसी के हिसाब से इन चीज़ों पे इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और जो आईएसओ बिल 2000 और जो ये आईएसओ बिल 2023 है, ये अपना army पे, Navy पे, एयरफोर्स पे, इन सभी पे लागू होगा। और इसके अलावा अन्य जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के कर्मचारी हैं जो इस ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हुए हैं, उन सभी पर काम करेगा। और इसमें जैसे कि पहले दिक्कत होती थी, कई लोग दूसरी यूनिट में चले जाते थे और उन पर अगर किसी प्रकार का कोई केस होता था, कोई भी डिसिप्लिन केस होता है, इसके अलावा कोई भी केस होता था, तो उसमें, उसमें डिसीजन लेने में दिक्कत होती थी। लेकिन अभी ऐसा नहीं है। अभी जहाँ पे भी जो रहेगा उसको वहीं पे उसके बारे में डिसीजन लिया जाएगा। वहीं पे अगर उसको सज़ा देनी है, डिसिप्लिन एक्शन लेना है, तो वहीं पे उस पर डिसिप्लिन एक्शन दिया जाएगा। ड्यूटी के दौरान जहीं पे भी कोई है वहीं पे उसके ऊपर एक्शन दिया जा सकता है। अभी मैं आप लोगों को इसका हिंदी वर्जन दिखा देता हूँ।
एक भाइयों, ये इसका हिंदी वर्जन है। जैसे आप लोगों को इसका हेडिंग दिखाई दे रहा होगा, राज्यसभा में अंतर सेवा संगठन कमांड नियंत्रण और अनुशासन विधेयक 2023 पारित किया गया। तो इसके मुख्य मुख्य फैक्ट देख लेते हैं हिंदी में भी। 8 अगस्त 2023 को ये राज्यसभा में पारित करा गया और 4 अगस्त 2023 को लोकसभा पहले ही से पारित कर चुकी है। जैसे इसमें मैं पहले इंग्लिश वर्जन में बता चुका हूँ। वर्तमान में सशस्त्र बल कर्मियों को वरिष्ठ सेवा अधिनियम, सेना अधिनियम 1950, नौसेना अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन और वायुसेना अधिनियम 1950 में निहित प्रावधानों के अनुसार ही शासित किया गया है। विधेयक के अधिनियम में प्रभावी अनुशासन बनाए रखने जैसे विभिन्न ठोस लाभ होंगे। आईएसओ के प्रमुख द्वारा अंतर सेवा प्रतिष्ठान अनुशासनात्मक कार्रवाई के तहत कर्मियों की मूल सेवा इकाइयों में वापस भेजने की कोई आवश्यकता नहीं है। दुर्व्यवहार या अनुशासनहीनता के मामलों में शीघ्र निपटान और कार्रवाई से बचकर सार्वजनिक धन और समय की बचत होगी। तो साथियों, इसमें यही कहा गया है, जैसे कि सेना में कोई जवान होते हैं, अपनी यूनिट से बाहर होते हैं, दूसरी जगह पे पोस्टिंग होते हैं, टेम्परेरी जाते हैं, तो उन पे भी कोई भी अनुशासन वाली कार्रवाई है या दुर्व्यवहार वाली कार्रवाई है, उसके निपटारे के लिए पहले उनको यूनिट में भेजा जाता था कि उनकी यूनिट ही उनको इससे संबंधित जो भी कोई सज़ा देगी या जो भी उसके बारे में निपटारा करेगी, यूनिट ही करती थी। लेकिन अभी ऐसा नहीं होगा। अभी वो जहाँ पर भी रहेगा वहीं पे उसका निपटारा कर दिया जाएगा, जिससे समय की बचत होगी और धन की भी बचत होगी। और ये तीनों सेनाओं के बीच व्यापक एकीकरण संयुक्तता का मार्ग प्रशस्त करेगा। कहने का मतलब यह है कि तीनों सेनाओं में से किसी भी सेना का हो, कोई भी जवान हो या कोई भी कर्मचारी हो, तीनों में से किसी भी सेवा सेना में होगा, चाहे वो army वाला किसी एयरफोर्स में अटैच है या एयरफोर्स वाला army में अटैच है, उनके ऊपर जो भी कमांडर होंगे वही उनको जो भी उनके ऊपर रूल लागू होगा, उनको अधिकार होगा, उसको जिस प्रकार से उनकी ऊपर कार्रवाई करें, कोई भी अनुशासन अनुशासन से संबंधित जो भी कार्रवाई होगी उस पर कर सकते हैं। तीनों सेना में से किसी भी सेना के हों। अभी साथियों मैं इसका बता देता हूँ आप लोगों को पूरा निचोड़। इसका पूरा निचोड़ ये है, जो भी हमारे तीनों सेना में से किसी भी सेना के कोई भी कर्मचारी होते थे, वो किसी भी सेना में अटैच हो, किसी भी सेना में कहीं पे भी अपनी सेवा दे रहे हों, तो अगर वही कोई भी किसी भी प्रकार का दुर्व्यवहार की कार्रवाई करेगा या अनहीनता का कोई भी केस करता है तो उसको उसी समय जो भी वहाँ पे कमांडर है वही उसको अधिकार होगा, वो उसको पूरी सज़ा दे सकता है, उसके ऊपर जो भी लागू होगा। लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था। पहले अगर army वाला है और अपनी यूनिट से बाहर है, उसने कोई भी गुनाह कर दिया है तो उसकी यूनिट भेजा जाता था उसको वापस, और वहीं पे उसका जो कमांडिंग ऑफिसर था वही उसके ऊपर पूरी कार्रवाई करता था अनुशासन की। लेकिन अभी ऐसा नहीं है, army में हो चाहे एयरफोर्स में हो, तीनों सेना में हो, सभी के लिए रूल बराबर हैं। और ये सिर्फ जवान पर नहीं है, सभी ऑफिसर्स पर, सभी जवानों पर, सभी के लिए अलग से लागू किया गया है। अभी तो ये सिर्फ लोकसभा राज्य सभा में विधेयक पारित किया गया है, लेकिन कुछ समय बाद इसका लेटर सभी यूनिटों को सभी कमांड में भेज दिया जाएगा और इसके ऊपर कार्रवाई शुरू हो जाएगी या पूरी प्रकार से लागू कर दिया जाएगा। O R O P two के एरियर से संबंधित मैं आप लोगों को एक जानकारी और देना चाहता हूं। जो O R O P two के एरियर की सेकंड किस्त है, आप लोगों को सितंबर में मिल जाएगी। लेकिन साथियों, ये नहीं है कि सभी जवानों को सितंबर में मिल जाएगी, क्योंकि साथियों इसमें कुछ जवानों को अक्टूबर में भी मिल सकती है। साथियों, आप में से कई लोग कमेंट करते हैं कि सर आपने तो बताया था सितंबर में मिलेगी, लेकिन हमें तो नहीं मिली है। तो साथियों, सभी को एक साथ नहीं मिल सकती है और कुछ कारणों की वजह से कुछ लोग रह जाते हैं तो उन्हें अक्टूबर में मिल सकती है। सत्तर साल से ऊपर वाले हैं उनको तो इकट्ठा एक ही बार में मिल गया है, लेकिन काफ़ी लोगों का लेकिन बहुत सारे हमारे ऐसे पेंशनर हैं जो सत्तर साल से ऊपर के हैं, उनको सिर्फ एक ही किस्त मिली है। तो उसके लिए भी कुछ ना कुछ उसके पीछे रीज़न है। कई लोगों की डेट ऑफ बर्थ गलत लिखी हुई है, उस डेट ऑफ बर्थ के इस अनुसार उसमें अभी वो सत्तर साल के नहीं हुए हैं, इसलिए उनको एक ही किस्त मिली है। बहुत सारी त्रुटियां हैं जिसके कारण कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। तो साथियों, आज के वीडियो में इतना ही। साथियों, अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, साथियों में शेयर करें। मिलता हूँ अगले वीडियो में इसी प्रकार की महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।